नमस्कार, आप देख रहे हैं India ki Baat. मैं Abhisar Sharma और मेरे साथ हैं भाषा और Urmilesh. आज वो कौन से तीन मुद्दे हैं जो हम आपके सामने लेकर आए हैं? Supreme Court ने Maharashtra पर फैसला सुनाया, राज्यपाल और स्पीकर के फैसले को कानून के हिसाब से नहीं बताया है, मगर बनी रहेगी शिंदे सरकार। मुद्दा नंबर दो, केजरीवाल हैं ब्यूरोक्रेट के बॉस। एलजी पर एक तरह से अंकुश लगाने का काम Supreme Court ने किया है, यानी कि एक तरह से कहा जा सकता है कि आज का दिन मोदी सरकार के लिए डबल झटके का दिन था। मुद्दा नंबर तीन, Karnataka में जिस तरह से चुनाव आचार संहिता का बार-बार उल्लंघन हुआ है, चुनाव आयोग शर्मसार हुआ है और भाजपा पूरी तरह से बेलाग, आउट ऑफ कंट्रोल है। मगर शुरुआत हम Maharashtra के साथ करना चाहेंगे। Maharashtra को लेकर Supreme Court का आज फैसला आया। इस पूरे मामले को एक लार्जर बेंच को रेफर कर दिया गया है। मगर दिलचस्प बात यह है कि जिस तरह से स्पीकर ने गोगावाले नाम के जो चीफ विप को नियुक्त किया, इस फैसले को कानून के हिसाब से नहीं बताया है Supreme Court ने। यह भी कहा है कि राज्यपाल के पास ऐसी कोई जमीन नहीं थी, ऐसी कोई सामग्री नहीं थी जिसके आधार पर वो इस निष्कर्ष पर पहुंचे कि Uddhav Thackeray की सरकार अल्पमत में है। तो ये तमाम टिप्पणियां की गईं, उस पूरी प्रक्रिया को कानून के हिसाब से नहीं बताया गया, बावजूद इसके शिंदे सरकार चल रही है। क्या है इस मुद्दे का पंच, बताएं Urmilesh जी।
मैं समझता हूं कि ये फैसला Supreme Court का बहुत ही महत्वपूर्ण है, लेकिन बहुत कॉन्ट्रडिक्टरी भी मुझे लग रहा है कि जो प्रक्रिया के बारे में Supreme Court of India ने ऑब्जर्वेशन दी है, जिस प्रक्रिया के तहत शिंदे सरकार गठित हुई, उसके बारे में कोर्ट कहता है कि उसमें बहुत सारी कमियां हैं, बहुत सारी खामियां हैं और कानून सम्मत वो नहीं है प्रक्रिया, लेकिन ये सरकार बरकरार रहेगी, ये Supreme Court के फैसले से ये बात निकलती है। मैं समझता हूं इसीलिए ये फैसला कम से कम मुझे समझ में नहीं आया कि आखिर ये फैसला ले कहां जाएगा कानून को।
भाषा, आप बताएं क्या है इस खबर का पंच?
यार, एक बात बहुत साफ है कि Supreme Court ने निराश किया है। Supreme Court से न्याय की उम्मीद थी और ऑब्जर्वेशन नहीं, फैसलों में उम्मीद थी कि वो न्याय करेंगे। और मेरा बहुत सीधा सीधा मानना है कि अगर प्रक्रिया गलत है तो उसका जो परिणाम है वह ठीक कैसे है। अगर सरकार जिस तरह से बनाई गई, उसमें बहुत बारीकी में कहा है कि इसके ये ये चीजें ठीक नहीं थी। तो सवाल ये है मिलॉर्ड कि अगर ये ठीक नहीं था तो जो उसका रिजल्ट है, उसका जो परिणाम स्वरूप सरकार चल रही है, वह ठीक कैसे थी? आप ऑब्जर्वेशंस में ऐतिहासिक कदम उठाने के बजाय अगर जजमेंट निर्णायक उठाएं, जजमेंट ऐसे दें, फैसले ऐसे दें, तो मुझे लगता है लोकतंत्र को आपसे उम्मीद है, वहां आपको खरा उतरना बहुत जरूरी है। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
ये है कि अगर आपको आपको इस पूरे मामले को थोड़ा पलटना पड़ेगा। मोदी सरकार जिस तरह से एजेंसीज के सहारे कानून की प्रक्रिया की धज्जियाँ उड़ा देती है, इस कदर धज्जियाँ उड़ा देती है कि जब Supreme Court के सामने भी यह मामला आता है तो Supreme Court की भी कहीं ना कहीं एक बेबसी यहाँ दिखाई देती है, जिससे पता चलता है कि किस तरह से इस देश की संवैधानिक प्रक्रिया को भारतीय जनता पार्टी अपनी हरकतों से, अपनी कार्रवाई से नुकसान पहुँचा रही है। Urmilesh जी, जाहिर सी बात है, अब अब क्या यह कहना सही होगा कि चलिए Eknath Shinde की सरकार बरकरार रहेगी, मगर Supreme Court ने यह भी कहा कि अगर Uddhav Thackeray ने फैसला ना लिया होता Facebook के बाद इस्तीफा देने का, अटल बिहारी वाजपेयी और येदियुरप्पा की तरह फ्लोर ऑफ the house में जाकर वो अपना अल्पमत, अपना जो है विश्वास मत गवाते, तो हम उन्हें बहाल कर भी सकते थे। तो एक बहुत बड़ा सवालिया निशान Uddhav Thackeray की राजनीतिक सोच पर भी है।
देखिए, माननीय Supreme Court का पूरा सम्मान करते हुए मैं ये समझना चाहता हूं कि उन्होंने कहा कि स्पीकर ने असली व्हिप की जांच नहीं की, ये पहला पॉइंट था। दूसरे बार उन्होंने कहा कि स्पीकर को दोनों गुट बनने की जानकारी थी, शिंदे गुट के चीफ व्हिप मानने का स्पीकर का फैसला गलत था। तीसरी बात उन्होंने कही कि पार्टी के अंदरूनी विवाद को सुलझाने का सही मंच फ्लोर टेस्ट नहीं हो सकता था, पार्टी के अंदरूनी मामले का, लेकिन गवर्नर साहब ने ऐसा कर दिया, ये भी गलत था। तो अगर ये सारी चीजें गलत थीं तो मौजूदा शिंदे सरकार का वजूद कैसे गलत नहीं है? उसको बरकरार रहना, क्या मौजूदा जो भारतीय संवैधानिक व्यवस्था है किसी भी सरकार के गठन की और उसके उसके कंटिन्यूएशन की, क्या उसको सही ठहराया जा सकता है? एक बड़ा सवाल है और मैं कोई कानूनविद नहीं हूं, एक लेमैन के नाते, एक आम नागरिक, एक आम जर्नलिस्ट के नाते मेरे को ये बात नहीं समझ में आ रही है। रही बात अब आपकी, जो आपका कहना है कि क्या Uddhav Thackeray की एक इस गलती के कारण एक ऐसी सरकार बनी रहे जो असंवैधानिक या कम से कम संविधान सम्मत प्रक्रिया के तहत नहीं बनी है, मैं समझता हूं कि ये स्वयं में जजमेंट के अंदर का कॉन्ट्रडिक्शन उभर के सामने आता है।
ठीक है,
जैसे एक सेकेंड, जैसे Uddhav Thackeray ने ठीक है Facebook पर इस्तीफा दे दिया, गलत किया, इमोशनली सरचार्ज थे और उन्होंने निर्णय लेने में विवेक का प्रदर्शन नहीं किया, लेकिन इससे संविधान सम्मत ढंग से नहीं बनी एक सरकार का वजूद कैसे संवैधानिक हो जाता है, ये एक बड़ा सवाल है।
भाषा, जो मैं सवाल मैंने Urmilesh जी से किया था आपसे भी दोहराऊंगा कि ठीक है, उद्धव की राजनीतिक सोच के बारे में सवाल उठाए जा रहे हैं, शरद पवार ने भी अपनी आलोचना में यही बात कही थी, मगर क्या यह कहना सही होगा कि Uddhav Thackeray के लिए हालात ऐसे पैदा कर दिए गए थे, अगर उसी वक्त शिंदे सरकार के वजूद पर Supreme Court एक तल्ख टिप्पणी कर देती तो शायद आज हालात यहां तक नहीं पहुंचे। Uddhav Thackeray की राजनीतिक समझ एक अलग है, मगर हकीकत यह है कि शुरू से ही जो प्रक्रिया इस कदर से कानून के हिसाब से नहीं थी, तभी हम ऐसे हालात में पहुंचे हैं।
और देखिए बिल्कुल सही है अभिसार, देखिए आज ये फैसला आया है, 2023 में फैसला ही आया है, मई में फैसला आया है, 11 मई को ये फैसला आ रहा है। तो ये जो बहुत अहम चीज है कि इतनी लंबी प्रक्रिया, जबकि आपको पता है कि देश में अगर कोई चीज, कोई सरकार अनकॉन्स्टिट्यूशनली बन रही है, हम लोग पहले भी चर्चा कर चुके हैं जिस तरह से खरीद फरोख्त करके विधायकों को एक जगह से दूसरे जगह ले जाया जा रहा था, ये सारे फुटेजेस हमारे पास थे, सब चीजें जनता जनार्दन देख रही थी, जिससे लोकतंत्र की एक प्रक्रिया का माहौल उड़ रहा था। मुझे लगता है कि Supreme Court सहित बाकी जो संस्थाएं हैं वो लोकतंत्र को बचाने के लिए जो तुरंत हस्तक्षेप करना है कि अगर एक अन्याय हो रहा है, यह गलत है, ये हमारे जनादेश के साथ खिलवाड़ है, तो मुझे लगता है कि ये जो चीज में चूक हुई है, इसके बारे में अगर Supreme Court भी संज्ञान लेता कि ये जो लंबी प्रक्रिया चल गई, इतनी लंबी, जिसमें आपको लगता है कि भाई ये तो एक इलीगल बिल्डिंग हो गई। और मैं यहाँ एक चीज और कहना चाहूंगी कि जब भारतीय लोकतंत्र में हम हर जगह देख रहे हैं कि सालों साल पुराने बिल्डिंग और भवन को अचानक ही अतिक्रमण और बुलडोजर के जरिए हटा दिया जाता है, ये कह के कि ये गलत बने थे इसलिए इनको हम 10 साल बाद, 20 साल बाद हटा रहे हैं, तो क्योंकि उनका आधार सही नहीं था, उनका एलोकेशन सही नहीं था। इसी दिल्ली में तुगलकाबाद में ऐसा फैसला होता है।
जी
तब सवाल यह है कि अगर Supreme Court सीधे सीधे शब्द कह रहा है, जिसको Urmilesh जी कह रहे हैं, मैं उसको दोबारा दोहराते हुए जोर देके ये बताना चाहती हूँ कि उन्होंने कहा कि दो फैक्शंस के बीच का जो टकराव है वो फ्लोर टेस्ट में डिसाइड नहीं हो सकता कि कौन सा फैक्शन है। बहुत अहम चीज है। तो इस पे
बिल्कुल भाषा बिल्कुल, यहाँ हकीकत यह है कि हम ये नहीं भूल सकते Urmilesh जी कि राज्यपाल की भूमिका पर एक बहुत ही गंभीर प्रश्न चिन्ह यहां पर Supreme Court आज अपने ऑब्जर्वेशंस में जो है उसका जिक्र करते हैं। राज्यपाल का एक इतिहास भारतीय जनता पार्टी का है, वो मुख्यमंत्री रहे हैं एक राज्य के और भाजपा की तरफ से रहे हैं, और उन पर लगातार सवाल किया इसके जरिए। और आ, हकीकत यह है, जिसका जिक्र भाषा ने भी किया, कि इस पूरी प्रक्रिया से पहले जिस तरह से धन बल का इस्तेमाल करके अब ऑब्वियसली उसका जिक्र कहीं Supreme Court के फैसले में नहीं है। धन बल का इस्तेमाल किया गया जिस तरह से विधायकों के एक जगह से दूसरी जगह, और फिर विधायकों का ब्लैकमेल एजेंसीज के जरिए, यह एक और पहलू है जिसे हम नजरअंदाज नहीं कर सकते। Urmilesh जी।
देखिए, ऐसा है कि Supreme Court के जो फैसले और जो ऑब्जर्वेशन आज आए हैं और जो फैसला है उसमें एक बहुत महत्वपूर्ण पहलू है कि स्पीकर ही तय करेंगे 16 विधायकों के भाग्य का फैसला। तो इतनी जो गलत प्रक्रिया जो अपनाई गई इस सरकार के गठन की, जो स्प्लिट, जो कथित स्प्लिट है उसको फॉर्मलाइज करने की, और उसी स्प्लिट से निकले हुए एक नेता को मुख्यमंत्री पद की, यानी पूरे विधायक दल के नेता पद की शपथ दिलाने की, और उसके बाद कहा जा रहा है कि स्पीकर ही 16 विधायकों के भाग्य का फैसला करेंगे। तो मुझे लगता है कि ये पूरी की पूरी, पूरा का पूरा जो जजमेंट है, इस पर मतलब इसको इसको व्याख्यायित करना, इसको समझना बहुत कठिन है। अच्छी बात है कि सात जजों की एक बड़ी पीठ के समक्ष ये मुद्दा जाएगा। अब देखना है कि आगे क्या होता है।
भाषा, मुद्दा यहां पर यह है कि विडंबना देखिए कि अब वो स्पीकर उन 16 विधायकों के बारे में फैसला करेगा जो भारतीय जनता पार्टी का है। वो भारतीय जनता पार्टी जिसने संविधान का मजाक बनाकर ये जो है चीज जो है लोगों के सामने इन हालात को पैदा किया। तो अपने आप में Supreme Court के इस फैसले में छुपी हुई ये तमाम चीजें हैं जो विरोधाभास के तौर पर और कई दिक्कतें पेश करती हुई दिखाई दे रही हैं।
एक बात बहुत साफ है अभिसार कि Supreme Court ने if but no सबका इस्तेमाल करते हुए अपनी मुहर शिंदे सरकार पर लगा दी है। और ये जिस चीज का आप जिक्र कर रहे हैं कि वही स्पीकर जो है डिसाइड करेंगे, हम सबको पता है, मतलब ऐसे आंसर्स है ना, ये प्रतियोगिता में, परीक्षा में ऐसे सवाल पूछे जाते हैं जिनका पता ही होता है कि सवाल यस होगा या नो होगा। तो इसमें भविष्य पता है कि 16 विधायकों का क्या होगा। और उससे भी बहुत बड़ी सवाल, जो बड़ा सवाल है कि Maharashtra में जिस तरह से लोकतंत्र के साथ खिलवाड़ हुआ, उस पर एक शब्द भी Supreme Court का, माननीय Supreme Court का ना कहना भी गंभीर चिंता का विषय है, क्योंकि ये ना पहली घटना है और ना आखिरी घटना है। अगर 2014 से हम उठा के देखें तो देश के तमाम भागों में, उत्तर पूर्व से लेकर गोवा तक, अनगिनत बार इस तरह के मजाक चुनी हुई सरकारों के साथ किया गया और Maharashtra में तो उसकी एक बिल्कुल दूसरे लेवल पे ले जाकर प्रयोग प्रयोग किया गया।
जी।
यानी मुहर लग गई शिंदे सरकार पर। आपने कह दिया थोड़ी गड़बड़ियां हुई, ये गड़बड़ियां हुई, लेकिन चलिए सरकार आपका काम चलता रहे।
Urmilesh, ऐसे में क्या शिंदे और बीजेपी की सरकार को नैतिक तौर पर बने रहने का कोई अधिकार हो जाता है? और उसी से जुड़ा अगला पहलू है, अब जब नैतिक तौर पर आपके पास अधिकार नहीं है, जैसे कि Supreme Court ने बार बार शुरुआती प्रक्रिया पर ही सवाल कर लिया, मगर हकीकत यह है कि क्या इसका फायदा Uddhav Thackeray को राजनीतिक तौर पर मिलेगा, क्योंकि कहीं ना कहीं एक राजनीतिक शहीद के तौर पर भी यहां पर उभर कर आ रहे हैं वो।
देखिए, ऐसा है कि मौजूदा भारतीय राजनीति में नैतिकता कितनी बची है, नैतिक मूल्यों का कितना सम्मान है, ये हम सब देख रहे हैं और आज से नहीं देख रहे हैं, कई सालों से, कई दशकों से देख रहे हैं। तो नैतिकता की बात तो न कीजिए, वो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि इन सभी राजनीतिक दलों में कोई ऐसा राजनीतिक दल नहीं है जो बहुत नैतिकता की बात करता हो।
सही बात।
तो मैं तो कहता हूं कि Uddhav Thackeray ने अगर नैतिकता वश इस्तीफा दे दिया, इमोशनल होकर इस्तीफा दे दिया, तो शायद इसलिए दे दिया कि वो बहुत मजे हुए राजनीतिक खिलाड़ी नहीं थे। वो कुल मिलाकर एक बहुत ही प्रोफेशनल ढंग के छायाकार थे, समझदार संवेदनशील व्यक्ति थे, अपने पिताजी की तरह भी नहीं थे, अपने पिताजी से काफी डिफरेंट हैं।
कम से कम एक मशवरा, बहुत गंभीर मशवरा उन्हें करना चाहिए था उस वक्त, एनसीपी से, कांग्रेस से।
और और
शरद पवार भी कह रहे हैं उन्होंने उस फैसले को आलोचना की थी।
हाँ, तो मैं मैं इसीलिए कह रहा हूं कि वो बहुत ज्यादा सियासतदान नहीं थे, वो बहुत ज्यादा इस तरह के व्यक्ति नहीं थे, वो बहुत ही एक, एक इंडिविजुअल ढंग का, एक इमोशनल ढंग का फैसला उन्होंने कर लिया कि मैं इस्तीफा दे दूंगा।
हम्म हम्म ठीक है भाषा बहुत त्वरित, क्या आपको लगता है, भाषा सुनिए, क्या आपको लगता है कि इससे एमवीए की एकता पर किसी तरह का असर पड़ेगा अब जबकि Eknath Shinde बने रहेंगे और Uddhav Thackeray के फैसले गलत था उसे कहीं ना कहीं रेखांकित Supreme Court कर रहा है, तो क्या एनसीपी और उद्धव सेना जो है उनमें और विरोधाभास खुलकर आएगा?
जी, बहुत अच्छा सवाल है अभिसार, और हम सबकी चिंता भी यही है। मुझे जो दो चीज बहुत साफ लगती है कि Uddhav Thackeray ने जो इस्तीफा दिया, जिस नैतिकता की आप बात कर रहे हैं अभिसार, शायद नैतिकता की दुहाई यही थी कि उनको इस्तीफा दे देना चाहिए था, और फ्लोर टेस्ट के लिए जो स्थिति थी वो अलग बात है, वो एक इतिहास है। लेकिन शरद पवार ने जो कहा कि वो उस तरह के मजे हुए खिलाड़ी नहीं थे, लेकिन इसके साथ साथ मुझे लगता है कि Uddhav Thackeray जितने समय रहे उन्होंने यह कोशिश जरूर की कि Shiv Sena की जो उग्र छवि थी उससे बाहर निकालकर Maharashtra को दूसरे दिशा में ले जाने का जोखिम उठाया।
जी
जो जोखिम Shiv Sena ने उठाया है वो छोटा जोखिम नहीं है।
ठीक है,
हमें ये ध्यान रखना चाहिए कि भाजपा से सरकार निकालकर कांग्रेस और शरद पवार के साथ जाकर एक Shiv Sena की धार बदलने की कोशिश की, जिसकी कीमत उन्होंने चुकानी पड़ी। और मुझे लगता है Maharashtra जिस दिशा में जा रहा है उसमें Uddhav Thackeray अगर कायदे से पॉलिटिकल हस्तक्षेप करते हैं तो राजनीतिक कद उनका बरकरार रहेगा।
चलिए अब हम रुख करते हैं दूसरे मुद्दे का, और वो भी Supreme Court से जुड़ा हुआ है। इत्तेफाकन यह फैसला Maharashtra से ठीक पहले आया था, और उस फैसले में क्या कहा गया? उस फैसले में यह कहा गया है कि नौकरशाहों पर अधिकार एक चुनी हुई सरकार का है, क्योंकि Supreme Court ने अपने इस फैसले में दिल्ली के संदर्भ में कहा और रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी यानी कि चुने हुए लोगों के आधार पर बनी हुई लोकतंत्र पर जोर दिया है। कहीं ना कहीं यह मोदी सरकार के लिए भी झटका है, एलजी साहब के लिए भी झटका है, जो कि मोदी सरकार के नुमाइंदे हैं। क्या है इस मुद्दे का पंच, बताएं भाषा।
मुझे लगता है कि ये एक स्वागत योग्य कदम है। हम सब दिल्ली को, जिस तरह से दिल्ली सरकार को लगातार चारों तरफ से घेर कर काम नहीं करने दिया जा रहा था, उसमें फेडरल स्ट्रक्चर, संघीय ढांचे को पुनर्स्थापित करने की बात है। चिंता बस ये है अभिसार कि क्या इस फैसले पर अमल हो पाएगा, क्योंकि ये पहली बार नहीं है कि कोर्ट दिल्ली सरकार के पक्ष में फैसला दे रहा है, लेकिन हम देख रहे हैं लोग होने नहीं दे रहे, मोदी सरकार होने नहीं दे रही, एलजी कितना उसका पालन करेंगे ये वक्त बताएगा। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि मुझे ऐसा लगता है कि इसके बाद मोदी सरकार और बौखलाएगी। हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि केजरीवाल सरकार के दो मंत्री इस वक्त जेल में पहले से ही हैं। मोदी सरकार कहीं ना कहीं इस फैसले से उग्र होगी और आने वाले दिनों में केजरीवाल पर जो है राजनीतिक हमले और तेज हो जाएंगे। एलजी पर पहले से ही सवाल है, यह ना भूलें वो वीडियो जो है जिसमें एलजी कथित तौर पर मेधा पाटकर को जो असॉल्ट किया जा रहा है, वहां उनकी तस्वीर दिखाई देती है, उस मुद्दे में भी उन्हें राहत नहीं मिली है। तो कहीं ना कहीं आने वाले दिनों में केजरीवाल पर हमला और ज्यादा पैना किया जाएगा भाजपा की तरफ से। Urmilesh जी बताएं, क्या है इस मुद्दे का पंच?
देखिए, केंद्र में जो सरकार है उसने राज्यपालों को, उपराज्यपालों को अपना सूबेदार बना रखा है। ऐसा लगता है कि वो राज्यों में एक संवैधानिक पदाधिकारी न होकर उन्होंने एक राजनीतिक सूबेदार की तरह तब्दील कर दिया। और मैं समझता हूं कि Supreme Court के इस फैसले से एक नई प्रक्रिया की शुरुआत हो सकती है कि देश भर में जहां-जहां इलेक्टेड गवर्नमेंट और राज्यपालों के बीच में विवाद चल रहा है उसमें भी एक लाइन तय होगी इससे निकट भविष्य में।
भाषा, हम पिछले कुछ दिनों में देख रहे हैं कि कहीं ना कहीं राज्यपाल जो हैं वो भाजपा के प्रवक्ता बन के रह गए। जगदीप धनखड़ की मिसाल देखिए, आपको याद होगा कि ममता बनर्जी का विरोध करने के लिए वो सड़कों पर उतर आते थे। एलजी साहब को देखिए, और उसी तरह से तमिलनाडु में हमारे सामने मिसाल है। तो राज्यपाल का जो पद है वो कहीं ना कहीं मोदी सरकार के दौरान जो है वो और भी राजनीतिक होता गया है और कहीं ना कहीं Supreme Court ने आज अपने इस फैसले में इसे फिर से रेखांकित किया है।
जी, और मुझे लगता है कि अभिसार बिल्कुल सही है आपने जो इंगित किया, इसमें मैं एक और नाम जोड़ दूं, जो चर्चा में बने रहने के सारे हुनर जानते हैं, वो है केरल के राज्यपाल। तो देखिए, मुझे लगता है 2014 के बाद से 2023 में हम हैं, राज्यपाल को एक सुपर सीएम के तौर पर, सुपर सीएम जो हर जगह कर सकता है, वीसी को इधर कर देगा। तो तमिलनाडु में तो इंतहा है कि आप भाषण ही नहीं पढ़ते, भाषण से कुछ शब्द हटा देते हैं, पेरियार का नाम हटा देते हैं, आप द्रविड़ कल्चर का नाम हटा देते हैं, मतलब ये सब तो एक कॉन्स्टिट्यूशनल अपराध है ना।
बिल्कुल।
तो आप और और आप उठ के चले जाते हैं जब मुख्यमंत्री बोल रहे हैं, है ना। तो ये सारी जो चीजें हैं, एक जो ये जैसे अगर हम आ, कहें कि ये जो दबंगई है राज्यपालों की, खुली दबंगई, जिसमें आप मुख्यमंत्री को आपका काम सिर्फ और सिर्फ हो जाता है कि आप चुनी हुई सरकार के चुने हुए मुख्यमंत्री को लगातार तंग करेंगे, उन्हें हाउंड करेंगे, क्योंकि केंद्र सरकार तो दरअसल सीबी, जब हम बात करते हैं सीबीआई की, ईडी की, बाकी एजेंसी की, तो उसमें एक राज्यपाल की एजेंसी को भी जोड़ देना जरूरी है, क्योंकि ये साफ दिखाई दे रहा है कि राज्यपाल की जो एजेंसी है, सेंट्रल एजेंसी के तौर पे राज्यपाल काम कर रहे हैं, बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है।
जी। हम्म। ठीक है।
झारखंड नहीं भूलिए, झारखंड में भी तकरीबन यही अंदाज में।
आज आज जब Supreme Court ने अपना फैसला सुनाया Urmilesh जी, उन्होंने ये कहा कि देखिए तीन मुद्दों को छोड़ के, पुलिस, पब्लिक ऑर्डर और जमीन, इन तीनों को छोड़ के, मगर भाषा ने बहुत अहम बात की है कि चलिए हम दिल्ली में तो ये कह सकते हैं कि इन तीन मुद्दों पर आपका अधिकार नहीं है, मगर बाकी राज्यों में जिस तरह से राज्यपाल का दखल बढ़ा है, कहने को ये सुप्री-, कहने को ये मामला सिर्फ दिल्ली से जुड़ा है, मगर क्या आपको लगता है कि एक राज्यपाल की भूमिका को कि एक बड़ी व्याख्या होनी चाहिए, खासकर मोदी सरकार में जिस तरह से राज्यपालों का दखल बढ़ रहा है, राज्य सरकारों की जो अपने अधिकार हैं एक संघीय ढांचे में, उसे जिस तरह से कुचला जा रहा है?
देखिए, सच तो यह है कि भारत के संविधान में राज्यपाल के प्रावधान की जब चर्चा हो रही थी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में, उसी समय भारत के संविधान निर्माताओं से गलती हुई थी। और ये बात मैं इसलिए कह रहा हूं कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के उन हिस्सों को मैंने पढ़ा है।
हम्म।
राज्यपाल के पद को जितने महत्व के साथ, जितने भारी भरकम बनाकर पेश किया गया हमारे संविधान में, उसका नतीजा हम आज तक भुगत रहे हैं। और हमें नहीं भूलना चाहिए कि आज़ादी के सूर्योदय में ही, जनतंत्र जब सूर्योदय, जब उसका सूरज उग रहा था, उस वक्त भी राज्यपालों ने इसी तरह की गलतियां न केवल की थी, दबंगई की थी। केरल की ईएमएस नंबूदरीपाद सरकार को डिसमिस कर दिया गया था क्योंकि केवल उन्होंने भूमि सुधार और एजुकेशनल रिफॉर्म्स के लिए काम किया था। ठीक उसी तरह से जम्मू कश्मीर में शेख मोहम्मद अब्दुल्ला की सरकार को डिसमिस कर दिया गया था, इसके बावजूद कि one of the finest government थी उनकी और लैंड रिफॉर्म्स वहां किया था।
हम्म।
पंजाब में सरकार डिसमिस की गई थी। तो मैं समझता हूं कि इसलिए कि राज्यपाल को इतने ज्यादा अधिकार दे दिए गए और इलेक्टेड जो स्टेट गवर्नमेंट्स थी उनके ऊपर एक तरह से सिंहासन पर उसको काबिज कर दिया गया।
हम्म हम्म
आज जरूरत इस बात की है, क्योंकि मौजूदा जो सत्ता है उसने राज्यपालों के उन अधिकारों के अलावा भी जितनी चाहे उतनी दबंगई वैचारिक स्तर पर वो कर रहे हैं। राज्यपाल अपनी विचारधारा के हिसाब से, अगर वो आरएसएस से जुड़ा है, अगर वो भारतीय जनता पार्टी का पूर्व पदाधिकारी है, तो अपने ढंग से चीजों को डिफाइन कर रहा है, संविधान को छोड़ दे रहा है। मेरा यह मानना है कि आज की तारीख में राज्यपालों पर और संविधान सभा के उन हिस्सों पर एक बृहत्तर बहस की जरूरत है और उसके लिए कोई ना कोई एक बड़ी कमेटी बने, सर्वदलीय कमेटी बने।
बिल्कुल, मैं हाँ हाँ। हम्म क्योंकि वो मामला जब आगे बढ़ता है ना भाषा, और जब वो राज्यपाल उपराष्ट्रपति बन जाते हैं तो उपराष्ट्रपति के पद पर बैठकर भी वो ऐसे अजीब और गरीब बयानात देते हैं, राजनीतिक बयान देते हैं कि मानो वो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी का एक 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 कोई दूसरा हिस्सा बन गए हैं। मैं आपसे ये जानना यहां पर
नहीं, एक सेकंड मैं आपको बताऊं, आपने चूंकि उपराष्ट्रपति का नाम लिया, माननीय उपराष्ट्रपति जी ने अभी जॉन ब्रिटास नाम के एक सांसद हैं सीपीआईएम के केरल से, उन्होंने इंडियन एक्सप्रेस में एक आर्टिकल लिखा है।
हम्म हाँ। हम्म हम्म
उस आर्टिकल के ऊपर उनसे स्पष्टीकरण मांगा कि क्यों ना आपके खिलाफ कार्रवाई की जाए, आपने आर्टिकल क्यों लिखा।
ठीक है ठीक है ठीक है। मैं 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 जो आपसे यहां पूछना चाहता हूं, बहुत एक स्पेसिफिक मुद्दा है भाषा, वो मुद्दा यह है कि जिस तरह से राज्यपाल का दखल और ये तमाम चीजें हमें दिखाई देती हैं, अगर हम Arvind Kejriwal पर आए, Arvind Kejriwal की भी अपनी शख्सियत है कि हालात को किस तरह से अपने लिए इस्तेमाल करना, क्या इसे राजनीतिक तौर पर Arvind Kejriwal इस्तेमाल कर पाएंगे?
अब आप सोचिए।
देखिए, मुझे लगता है कि Arvind Kejriwal को ये बहुत राहत देने वाला फैसला है और Arvind Kejriwal को जिस तरह से चारों तरफ से घेरा गया, क्योंकि हम ये आपने सही जिक्र किया कि दो मंत्री और दोनों बहुत अहम मंत्री हैं, एक उप मुख्यमंत्री हैं मनीष सिसोदिया जो जेल में है, और उसके बाद भी हम देख रहे हैं कि आतिशी को भी काम करने में हर जगह एलजी से टकराना पड़ रहा है, एक छोटे-छोटे से नियुक्तियों को लिए झगड़ा हो रहा है, तो उसमें एक राहत का बहुत बड़ा, एक बहुत बड़ी राहत के तौर पे Supreme Court का फैसला आता है। और ये बात भी सही है कि Arvind Kejriwal ने पिछले कुछ सालों में ये साबित किया है कि जितना भी उनको घेरा जाता है, जितना भी उन पर हमला होता है, वे अभी तक, फिलहाल अभी तक अगर हम बात करें, अपने आधार को और अपने आधार को बढ़ाने या अपनी बात पहुंचाने के लिए नई-नई रणनीतियां निकालने के लिए जाने जाते हैं। और मुझे लगता है वो इस मौके का भी भरपूर इस्तेमाल करेंगे। उनकी टीम ने इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है सोशल मीडिया पे, बाकी जगहों पे, और शायद ये पूरा का पूरा फैसला सिर्फ दिल्ली ही नहीं बाकी जगह के लिए भी एक नजीर बने, ये हम आ, सोचते हैं कि अगर ऐसा हो।
जी चलिए।
ठीक है, आज जो पहले दो मुद्दे थे उन दोनों का जो ताल्लुक है वो Supreme Court से जुड़े फैसलों को लेकर था, मगर Karnataka की राजनीति, Karnataka को लेकर इस बार जो चुनाव हुए हैं ना वो अप्रत्याशित हुए। खुलेआम प्रधानमंत्री Narendra Modi मंच पर खड़े होकर धर्म के नाम पर वोट मांग रहे थे। चुनाव आयोग के दिशा निर्देश ने साफ तौर पर उनका उल्लंघन किया। मुसलमानों के बारे में संवेदनहीन बयान ईश्वरप्पा दे रहे थे, अमित शाह अपनी तरफ से अलग जो है बयान दे रहे थे, मगर चुनाव आयोग पूरी तरह से खामोश था। चुनाव आयोग की सख्ती सिर्फ बीजेपी के लिए थी। बात वहां नहीं रुकी। मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा कि जिस दिन वोट डाले जा रहे थे उस वक्त प्रधानमंत्री Rajasthan पहुंचते हैं, वहां पर भाषण देते हैं, मंदिर में भी होते हैं और ये तमाम चीजों का प्रसारण लाइव मीडिया कर रहा होता है। चुनाव आयोग बिल्कुल खामोश। इसलिए इस बार जो चुनाव हुए हैं ना वो अप्रत्याशित थे कि Karnataka जैसे राज्य, ये नहीं कि बिहार या यूपी जहां राजनीति कहीं ज्यादा उग्र है, Karnataka जैसे राज्य में भी ये तमाम चीजें हमने देखी हैं। क्या है इस मुद्दे का पंच, बताएं Urmilesh जी।
देखिए, न केवल Karnataka बल्कि पिछले अनेक चुनावों से हम लगातार देख रहे हैं कि Election Commission of India objective नहीं हो रहा है, वो न्यूट्रल एम्पायर की तरफ बिहेव नहीं कर रहा है। तमाम शिकायतों के अंबार के बावजूद सत्ताधारी दल पर कभी कोई फैसला नहीं करता है, शिकायतें पड़ी रहती हैं, एक्शन नहीं होता है और विपक्ष के जो दल हैं उनको तत्काल बहुत मामूली मामलों पर नोटिसें थमा दी जाती हैं। तो मैं मैं समझता हूं कि जब आप न्यूट्रल एम्पायर नहीं रहेंगे तो इलेक्शन कमीशन का वजूद जो है वो स्वयं प्रश्न चिन्ह उस पर लग जाएगा।
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि हमने Karnataka में सिर्फ एक ट्रेलर देखा है। आने वाले दिनों में कल्पना कीजिए कि लोकसभा चुनाव जब आएंगे तब किस तरह से धज्जियां उड़ने वाली हैं। हालांकि चुनाव आयोग की नियुक्ति पर Supreme Court फैसला दे चुका है, मगर चुनाव आयोग के तेवरों में कोई फर्क नहीं है। साफ तौर पर खुलेआम उनका पक्षपात दिखाई दे रहा है, जो अपने आप में कितना बड़ा दुर्भाग्य है। कल्पना कीजिए अगले एक साल में, खासकर इस साल के अंत में भी चुनाव है और फिर लोकसभा के भी चुनाव है, क्या-क्या नहीं होने वाला है। भाषा बताएं, क्या है इस मुद्दे का पंच?
अभिसार, एक बात बहुत साफ है, मैं Karnataka चुनाव में जब वहां पर Karnataka में थी तब आम वहां के जो मतदाता थे वे भी ये कह रहे थे कि जिस तरह से खुलेआम खिलवाड़ हो रहा है, और मैं यहाँ ध्यान दे के कहूंगी कि चुनाव आयोग को कम से कम इतनी हिम्मत दिखानी चाहिए थी कि जब प्रधानमंत्री Narendra Modi खुद इस बात का नेतृत्व कर रहे हैं, आह्वान कर रहे हैं कि बजरंग बली के नाम पर वोट दिया जाए और उस पर कोई एक्शन नहीं होता है, वहीं दूसरी तरफ हमें दिखाई देता है कि कांग्रेस के जरा जरा से बयानों पर वो नोटिफिकेशन आ रहा है, स्पष्टीकरण मांग रहे हैं। ये जो चीज है तमाम लोगों को ये भी समझना कि जनता बहुत ध्यान से देख रही है। और अगर आपकी साख इस तरह से गिर गई, लोग वहां मजाक उड़ा रहे थे अभिसार कि जिस दिन वोट पड़ेगा उस दिन मोदी जी का लाइव शो चलेगा कहीं पर, और देखिए बिल्कुल वही हुआ। तो ये खतरे की घंटी है। हम सबको सोचना है कि लोकतंत्र को बचाने के बिना कोई भी और तंत्र काम नहीं करेगा। जनता वोट देती है, जनता अपनी सरकार चुनती है और निष्पक्ष ढंग से पूरे के पूरे वोट को वो चाहती है।
जी। जनता ने, जैसे कि भाषा ने अभी अभी कहा कि जनता ने पहले ही ये भविष्यवाणी कर दी थी कि प्रधानमंत्री Narendra Modi जो हैं वो कुछ ना कुछ करेंगे, मगर वो भविष्यवाणी करने के लिए बहुत ज्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं है। याद कीजिए लोकसभा चुनावों में क्या हुआ था, प्रधानमंत्री गुफा में बैठ गए थे, वहां पर वो ध्यान करने लगे थे। या फिर याद कीजिए पश्चिम बंगाल के चुनाव में क्या हुआ था। सबसे दिलचस्प बात पश्चिम बंगाल चुनावों की ये थी कि प्रधानमंत्री जो हैं वो बांग्लादेश पहुंच गए थे, वहां हिंदू मंदिर में दर्शन करने लगे थे ताकि यहां जो मटुआ समुदाय है उस पर उसका असर पड़े। आ, मगर सबसे शॉकिंग यह है कि प्रधानमंत्री ने जो कहा था बजरंगबली के आधार पर कि आप जाइए बजरंगबली की जय कहिए और कमल का बटन दबाइए, चुनाव आयोग की दिशा निर्देश है साफ तौर पर दिशा निर्देश नंबर वन और तीन, उसका साफ तौर पर उल्लंघन। नोटिस किसको दिया जाता है? प्रियांक खड़गे को, क्योंकि उन्होंने प्रधानमंत्री को नालायक कहा, या सोनिया गांधी को, जहां उन्होंने सॉवरेन शब्द का इस्तेमाल कर दिया Karnataka के लिए, मगर प्रधानमंत्री पर कोई अंकुश नहीं।
देखिए, जो माननीय प्रधानमंत्री ने बातें कही वो न सिर्फ मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट के क्लास वन का डायरेक्ट वायलेशन था, बल्कि जो आरपी एक्ट हमारा है, आरपी एक्ट, उसमें भी जितने प्रावधान दिए गए हैं कि किस तरह से पार्टियों को चुनाव प्रचार करना चाहिए, उसमें भी धार्मिक प्रतीकों, धार्मिक जो आ, जो कैरेक्टर्स हैं उनका नाम लेकर चुनाव में वोट मांगना, उनको प्रचारित करना, इसका भी एक तरह से घोर वायलेशन है। उस पर पाबंदी लगाई गई है, यानी क्लास वन का वायलेशन प्लस आरपी एक्ट का वायलेशन।
हम्म।
इसके बावजूद शिकायत हुई और शिकायत के बावजूद अगर निर्वाचन आयोग चुनाव की प्रक्रिया में ही रोक नहीं लगाता है उस पर, और 10 दिन के बाद चुनाव बीतने के बाद नतीजा आने के बाद अगर कोई फैसला आता है तो उसका क्या मतलब है? ये चुनाव बीत गया, मतदान हो गया और आपने एक भी टिप्पणी
आपको लगता है उसी वक्त रोक लगा देनी चाहिए थी प्रधानमंत्री की कैंपेनिंग पर?
एग्जैक्टली, देखिए, मैं मेरा ये मानना है कि जब आपने देख लिया कि आरपी एक्ट का वायलेशन है, आपने देख लिया कि क्लास वन का वायलेशन है, तो इमीडिएटली शिकायत शिकायत अगर हो गई है तो तीनों माननीय निर्वाचन आयुक्त बैठें, मीटिंग करें और अगले दिन सुबह यह फैसला करें कि कोई भी राजनीतिक दल इस तरह का नहीं कर सकता।
हम्म। उसमें कोई मशवरा करने की जरूरत भी नहीं थी। हाँ।
ये एकमात्र तरीका है, एकमात्र तरीका है।
भाषा, ठीक है, भाषा एक बात बताइए, भाषा, दिक्कत यह है कि हम हम ये इस बात को लेकर बहुत खुश हैं कि भाई Supreme Court ने चुनाव आयोग की नियुक्ति पर एक फैसला सुना दिया, मगर वही नियुक्ति प्रक्रिया सीबीआई प्रमुख की भी है।
तो अगर Supreme Court ने एक फैसला सुना भी दिया हो चुनाव आयोग को लेकर, मगर क्या हम निष्पक्षता की उम्मीद कर सकते हैं, खासकर जब तक ये सरकार बनी रहेगी, जिस तरह से वो अपने एजेंसीज का इस्तेमाल करती है, रसूख का इस्तेमाल करती है?
जी, बहुत सही बात है। और देखिए, मैं यहाँ पे Urmilesh जी प्रधानमंत्री जी की बात कर रहे हैं, मैं भी कर रही थी। मैं तो कह रही हूँ प्रधानमंत्री जी को छोड़ ही दीजिए चुनाव आयोग जी, आप ईश्वरप्पा पे कुछ बयान दे देते, आप वहां पर कह देते कि इनको डी बार किया जाए, क्योंकि वो तो सीधे सीधे बोल रहे थे कि मुसलमानों के ही वोट नहीं चाहिए। भाजपा के जो तेलंगाना से विधायक हैं राजा सिंह, वो लगातार, मतलब उनके तो शब्द ऐसे हैं जिसे हम इस मंच से दोहरा नहीं सकते क्योंकि वो घोर हिंसा भड़काने वाले शब्द हैं। ये सब कुछ चलता रहा, हमारी आंखों के सामने चल रहा था।
हम्म।
तो चुनाव आयोग ने जिस तरह से शर्मनाक रवैया अख्तियार किया, और तकरीबन आप देखिए कि वो एक ऐसी एजेंसी हो गई जिसे आप बाकी जांच एजेंसियों की श्रेणी में डाल दें कि आप कांग्रेस को नोटिस दे रहे हैं, आप तमाम चीजें और कर रहे हैं, और ये जो बड़े बड़े वॉयलेशन है, ये छोटे वॉयलेशन नहीं है अभी सर, क्योंकि आप देखिए उसी का जवाब लोगों ने दिया।
हम्म।
मैं बेंगलोर में थी और आप देखिए कि बजरंग बली हर जगह, हर जगह मोदी जी का जो रोड शो था उसके साइड में भी बजरंग बली के रूप में बाउंसर्स को खड़ा किया गया था और वो लगातार बोल रहे थे कि आप हमें वोट दीजिए, हमारा अपमान हुआ है। तो ये जो ऊपर से लेकर नीचे तक एक लॉलेसनेस है, क्योंकि एक लॉलेसनेस बहुत बड़ी बात है कि आप बता देंगे कि ये लोग तो कानून से ऊपर हैं, इनको कोई कानून नहीं पकड़ सकता, ये बहुत खतरनाक बात है।
हम्म।
और मुझे लगता है कि Supreme Court को भी याद आना चाहिए, सुओ मोटो भी कुछ एक्शन लेना चाहिए कि अरे हमने इसी चुनाव आयोग के बारे में तो बोला था, बाकी सुओ मोटो एक्शंस भी लेते हैं कोर्ट।
बिल्कुल।
तो ये अगर नहीं लेंगे तो बहुत खतरनाक स्तर पर चुनाव प्रचार और जो हमारी एजेंसीज हैं, हमारे जो चुनाव आयोग हैं, उनसे उम्मीद भी लोगों को बहुत कम रह गई है।
चलिए,
दुख की बात है।
और मैं अक्सर अपने क्रमों में यह कहता रहा हूं कि देखिए, जब भी चुनाव होता है, चाहे वो उत्तर प्रदेश में हो, बिहार में या Karnataka में, जो पूरी की पूरी व्यवस्था होती है ना, वो भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में झुकी होती है। इसलिए अखिलेश की चुनौती या तेजस्वी की चुनौती या यहां पर सिद्धरमैया की चुनौती कहीं ज्यादा है, क्योंकि आप सिस्टम के खिलाफ बह रहे हैं। वो सिस्टम है जो इनकम टैक्स, सीबीआई, एनआईए का इस्तेमाल करता है आप पर दबिश डालने के लिए। ऊपर से चुनाव आयोग जो पूरी तरह से भारतीय जनता पार्टी के एक्सटेंशन के तौर पर काम करता है। यही वजह है कि चुनाव जीतना विपक्ष के लिए बहुत मुश्किल हो गया है। ईवीएम हैक करने की जरूरत नहीं है। मैं जानता हूं कई कॉन्स्पिरेसी थ्योरिस्ट कहते हैं कि भाई ईवीएम हैक हो जाता है, मेरे पास कोई प्रमाण नहीं है कि ईवीएम हैक हो सकता है, मगर सिस्टम को हैक बीजेपी ने कर लिया है। बहुत बहुत शुक्रिया भाषा आपका भी और Urmilesh जी आपका भी कि भाई सिस्टम को दुरुस्त करना पड़ेगा। India ki Baat में बस इतना ही। अभिसार शर्मा को दीजिए इजाजत। नमस्कार।
नमस्कार।